स्टूडेंट्स, तो आज हम आपको बताएंगे 20 डेज स्टडी प्लान, यानी कि Polytechnic के स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहा है कि सर मात्र 20 या 22 दिन बचा हुआ हमारे एग्जाम में, तो कैसे उस दिन को यूटिलाइज करें, यानी कि कैसे इफिशियंसी को ज़्यादा हम कर पाएँ, इफिशियंसी को कैसे बढ़ा पाएँ, उस पर एक वीडियो बनाइए। क्योंकि बहुत सारे बच्चे डरे हुए हैं कि सर एग्ज़ाम अब सिर्फ 20 दिन में होने वाला है। आप यूपी Polytechnic की बात कर लो, झारखंड, ठीक है, या फिर बिहार, कहीं की Polytechnic, तो हमें लगता है कि 20 से 22 दिन का वक्त बचा हुआ है। ये आप मान के चलो, डेट आया हो या ना आया हो, लेकिन ये मान चलो 20 से 22 दिन का वक्त बचा है। यूपी ने तो क्लियर कर दिया, यानी कि 20-22 दिन बचा हुआ है, बट झारखंड और बिहार का भी समझ लो क्लियर, ये 20-22 दिन आपके एग्जाम में बचे हुए हैं। तो बच्चे काफ़ी डरे हुए हैं और कमेंट्स भी आ रहे हैं, सर 20 दिन में कैसे तैयारी करें, काफ़ी डर लग रहा है। तो मैं उनको एक चीज़ बता दूँ, देखो डरना ज़रूरी भी है, थोड़ा सा डरना ज़रूरी भी है, और लेकिन इतना भी नहीं डरना है कि डर हमारे ऊपर हावी हो जाए। डरना ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन इतना भी नहीं डरना है कि डर हमारे ऊपर हावी हो जाए और हमारे इफिशियंसी को, कार्य करने की क्षमता को कम कर दे। अब देखो डर बढ़ेगा तो काम घटेगा, डर बढ़ेगा इफिशियंसी घटेगा। क्यों? क्योंकि हम डर में ही रह जाएंगे और सोचते रह जाएंगे, अरे यार नहीं मिला कॉलेज तो पेपर अच्छा नहीं हुआ तो, मतलब मैक्सिमम टाइम हम टाइम हम क्या करेंगे, वही सोचने में लग जाएंगे, कॉलेज नहीं मिला, अच्छा पेपर नहीं हुआ, तो मतलब कि टाइम वेस्ट होगा। तो ज़्यादा डरना भी नहीं है, डरना है थोड़ा सा, ठीक है। अब देखा जाए ट्वेंटी डेज बताए ना हमारा <clears throat> जो हमारा बीस दिन बचा हुआ है, ये बहुत ही अच्छा डे है, यानी सबसे बढ़िया दिनों में से ये दिन आता है, बीस दिन जो हमारा एग्जाम के पहले बचा होता है। क्योंकि आप सबको पता होगा कि जब हम लोग, आप लोग जब हाई स्कूल का एग्जाम दिए होंगे, फिर किसी भी कोई भी एग्जाम दिए हो, किसी भी बोर्ड का, फिर किसी भी ट्रेड का एग्जाम आप दिए होंगे, तो एग्जाम के एक दिन पहले जो चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं फटाफट याद हो जाता है। जो चीज़ें हम लोग साल भर पढ़ते हैं कभी याद नहीं होता है, लेकिन एक बार सिर्फ पढ़ लेते हैं रात में, यानी कि कल सुबह एग्जाम है, रात में हम पढ़ लेते हैं, तो सिर्फ एक ही दिन में सारी चीज़ें याद हो जाती हैं जो हमें साल भर में कभी याद ही नहीं होता था। क्यों? क्योंकि माइंड ऐसा हो जाता है ना, ऐसा माइंड मेकअप कर लेता है हमारा कि यार अब कल एग्जाम है, आज नहीं याद होगा तो कब याद होगा, अब नहीं पढ़ेंगे तो कब पढ़ेंगे। तो उसी हिसाब से हम, हमारा माइंड क्या करता है, जल्दी से उसको कैच कर लेता है और याद कर लेता है, ठीक है। तो उसी प्रकार के प्रकार से हमें बीस दिन को लेना है। अगर हमारे पास ट्वेंटी डेज बचा हुआ है तो इतना अच्छा मौका हमारे पास, इतना अच्छा मौका है कि बीस दिन में ये मान के चलो जो भी चीज़ पढ़ोगे आपको याद हो जाएगा। क्योंकि ये मान के पढ़ोगे आप, आपका माइंड ये मान के पढ़ेगा कि यार बीस दिन बचा हुआ, अगर याद नहीं करेंगे फिर दोबारा पढ़ने का इसको टाइम नहीं मिलेगा। यानी ये बीस दिन है ना, ट्वेंटी डेज, तो समझ लो बहुत ही गोल्डन चांस है आपके लिए, बहुत ही गोल्डन। क्योंकि जो भी चीज़ पढ़ोगे सारा चीज़ फटाफट आपको याद होता जाएगा, सारा चीज़ याद होता जाएगा, होता जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे तीन प्रकार के स्टूडेंट होंगे, मैं ट्वेंटी डेज का प्लान बताऊंगा आपको, टेंशन मत लो। यहाँ पे तीन प्रकार के स्टूडेंट होंगे। पहले ऐसे होंगे, अच्छा पहले ये मान लो, मान लो फिफ्टी चैप्टर्स हैं आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में लेकर के, बड़ा अच्छे से समझना इस चीज़ को। फिफ्टी चैप्टर्स, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दे, यानी स्टडी अपना कंप्लीट कर दे, हंड्रेड परसेंट अपनी प्रिपरेशन कर लिए होंगे। हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन का मतलब ये नहीं कि मतलब सब कुछ खत्म हो गया, मतलब कि अब एग्जाम में एक नंबर का छूटेगा नहीं। इसका मतलब ये कि जितना सिलेबस उसने कवर, उनने क्या कर दिया, कवर कर दिया। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो 75% तक अभी कवर कर पाए होंगे, कुछ बच्चे होंगे जो अब स्टार्ट कर रहे होंगे। किसी 20 दिन में हमें बीस, इसी 20 दिन में हमें क्या करना है, कैसे भी जंग को जीतना है, जंग को लड़ाई लड़ करके 20 दिन में कैसे भी हमें जंग को जीतना है। तीन प्रकार के स्टूडेंट होंगे। तो सबके लिए मैं आपको बता दूं, अगर जो 100% वाले बच्चे हैं जो सिलेबस ख़त्म कर चुके हैं, उनके लिए मेरा स्टडी प्लान क्या है कि वो जा करके एवरी चैप्टर से, एवरी चैप्टर यानी कि जितने भी चैप्टर्स हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं सारे चैप्टर से एमसीक्यू लगा लें, सारे चैप्टर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा लें। अगर 50 चैप्टर्स हैं तो पूरा क्या करना है, 50 चैप्टर से एमसीक्यू लगा लें, यानी कहीं से भी कोई दिक्कत ना आए। फिर इनके लिए और क्या करना है, मॉडल पेपर। 20 दिन का टाइम बचा हुआ है, कम से कम 10 मॉडल पेपर, कम से कम मॉडल पेपर कह लो या फिर सैम्पल पेपर, कम से कम कितना, 10 सैम्पल पेपर ज़रूर लगा लीजिए। और कम से कम फाइव ईयर के, फाइव ईयर के प्रीवियस ईयर पेपर लगा लें, ठीक है। प्रीवियस ईयर के पेपर जो हैं अभी 20 है ना, उन्नीस, अठारह, सत्रह, सोलह और पंद्रह, यानी कि 2015 तक क्या करें, ये प्रीवियस ईयर के पेपर्स लगा लें। मैं ये गारंटी लेता हूँ कि आपको government college टॉप मिलेगा, ऐसा नहीं नीचे वाले जो भी चाहोगे कॉलेज आपको मिल जाएगा, सिर्फ ये काम आप करते हो तो। 75 वालों के लिए क्या, 75 वालों के लिए क्या प्लान है, उनके लिए प्लान ये है कि मान लो 75%, चलो मैं चैप्टर्स के हिसाब से बात करता हूँ। अगर 40 चैप्टर्स, अगर मान लो ये 40 चैप्टर्स ये कंप्लीट कर चुके हैं, बचा है टेन चैप्टर, ठीक है, मैं 75 वालों की बात कर रहा हूँ। इनको क्या करना है, ये जो 40 चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं, 40 चैप्टर्स के एमसीक्यूज लगाना स्टार्ट कर दें, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाना स्टार्ट कर दें, मॉडल पेपर से क्वेश्चन खोज खोज करके 40 चैप्टर्स का पहले ये कंप्लीट करते रहें। और जैसे ही एक दो घंटे का टाइम मिलता है तो एक एक चैप्टर यहाँ से कंप्लीट करते रहें। जैसे 20 दिन का वक्त बचा है तो एक एक दिन में एक चैप्टर खत्म करें, 10 दिन में 10 खत्म हो जाएगा, फिर 10 दिन बचेगा नेक्स्ट, तो क्या करेंगे उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लेंगे और एमसीक्यूज लगा लेंगे और मॉडल पेपर लगा लेंगे। तो जो 40 चैप्टर जिन्होंने कवर कर लिए हैं तो अभी बहुत ज़्यादा इस 10 चैप्टर पर फोकस नहीं करना। उन्हें क्या करना है, 40 चैप्टर को अच्छे से कमांड बनाना है, यानी 40 चैप्टर्स पे अच्छे से कमांड बना लो। क्यों? क्योंकि जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे 40 चैप्टर से, इतना कोशिश करो मैं पूरा कर लूँगा, इतना अच्छा 40 चैप्टर पे कमांड बना लो। अगर इस पे कमांड बना लोगे, इसको थोड़ा कम ही पढ़ोगे तो इस पे आप लोग आराम से कर सकते हो। यानी इस पे कमांड जो आपका अच्छा है उस पर और अच्छा काम करना है, ठीक है। यानी इसको क्या करो आप लोग बहुत अच्छे से काम करो और साथ में इसको भी आधा एक घंटा टाइम देते रहो। और मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और एमसीक्यूज तो लगाने ही रहने <clears throat> लगाते ही रहने हैं। अब भाई स्टार्टिंग वाला <laughs> ठीक है, स्टार्टिंग वालों को क्या किया जाए, देखो इनके लिए एक रामबाण इलाज है। क्या, इनके लिए रामबाण इलाज क्या है, ये ज़्यादा से ज़्यादा आपसे मॉडल पेपर सॉल्व करें, मॉडल पेपर और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करें, ताकि इनको पता हो जाए कि किस चैप्टर से किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके हिसाब से चैप्टर्स को पढ़ेंगे। आप देखो 50 चैप्टर्स हैं आपके एग्जाम में, आ, एग्जाम के लिए 50 चैप्टर्स, तो हमें लगता है कि लगभग थर्टी, थर्टी चैप्टर्स के कहाँ के होंगे, टेंथ, नाइन्थ और टेंथ के बेसिस पे होंगे। तो आप कोशिश करो 30 चैप्टर्स को 15 दिन में कंप्लीट कर लो, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी नाइन्थ और टेंथ पढ़े हुए हैं। जो अब से तैयारी करना चाहता हूँ उसके लिए मैं बता रहा हूँ। लगभग 30% क्या है, सॉरी 30 चैप्टर्स क्या होंगे लगभग मैं बता रहा हूँ, ये नाइन्थ टेंथ के होंगे। आप लोग ये सारी चीज़ें पढ़े होंगे तो फटाक से क्या करना है, नाइन्थ टेंथ वाली सारी चीज़ें तैयार कर लेना है। 20 दिन बचा, 15 दिन में तैयार कर लो, ठीक है। अब साथ में और जो 15 दिन में साथ में जो 15 चैप्टर आपका रिमेनिंग है, 15 चैप्टर जो बचा हुआ है आपका, उसको क्या करना है, 2 दिन में एक चैप्टर खत्म करना है। 2 दिन में एक चैप्टर खत्म करो, यानी जो हार्ड है थोड़ा सा, यानी कि बहुत सारे टॉपिक्स इलेवंथ और ट्वेल्थ के हैं, <clears throat> तुमको क्या करो 2 दिन में कवर करो। यानी कि 15 चैप्टर कितने दिन में कवर कर सकते हैं बताओ, 8 दिन में मान के चलो, या फिर मान लो एक एक चैप्टर भी खत्म करते हैं तो 15 दिन में ख़त्म कर सकते हैं हम लोग। एक एक चैप्टर भी हम लोग खत्म करते हैं तो 15 दिन में चैप्टर खत्म कर लेंगे, कहेंगे 50 चैप्टर हमारा तैयार हो जाएगा, आप 45 चैप्टर तैयार हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अगर जो 30 चैप्टर्स हमने तैयार किए हैं, जो नाइन्थ और टेंथ वाले हैं, जो 30 चैप्टर हमने तैयार किए हैं, इस पर बहुत ज़्यादा हमें फोकस करना है, क्योंकि देखो बहुत ज़्यादा टाइम बचा नहीं, 20 दिन का टाइम बचा है। तो 30 चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, यानी कि 30 चैप्टर को इतना अच्छा कमांड बना लो, जो नाइन टेंथ वाले चैप्टर्स हैं इतना अच्छा कमांड बना लो कि इससे कहीं से भी क्वेश्चन है आपका बच ना पाए। यानी क्या करना है, इसको अच्छे से कमांड बनाना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी है 30 चैप्टर से लेकर के गूगल से सर्च कर लो, हमारे चैनल पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उतना पढ़ लो, ठीक है। अब जैसे ही 30 चैप्टर कंप्लीट होता है, आप उठा लो मॉडल पेपर, आप उठा लो क्या, मॉडल पेपर। मॉडल पेपर आप उठाओगे तो आपको पता हो जाएगा अच्छा मेरी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। अब 30 चैप्टर्स में से कितने चैप्टर्स यहाँ पे आ रहे हैं, अगर मान लो यहाँ पे 100 क्वेश्चंस हैं तो हमें लगता है आप 70 क्वेश्चन तक आप 65 क्वेश्चन तक आप टच कर पाओगे। अगर 65 क्वेश्चन भी आप सही से कर लेते हैं आपको government college मिल जाएगा, आपको government college मिल जाएगा। तो हमें इस 30 चैप्टर पे फोकस करना और साथ में इसको भी धीरे धीरे लेके चलते रहना है कि चलो कुछ आ गया तो अच्छी बात है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ स्टडी प्लान करना है। स्टार्टिंग वालों के लिए थोड़ा मुश्किल है, लेकिन डरना नहीं है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन फोकस करना है। थोड़ा सा Concept पढ़ लिया हमने, थोड़ा सा Concept पढ़ लिया क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा है नहीं, थोड़ा सा Concept पढ़ा हमने, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद सीधे हमें क्या करना है, सीधे क्वेश्चन पे आना है। मान लो आप ग्रेविटेशन पढ़ रहे हो, आप ग्रेविटेशन फिजिक्स में पढ़ रहे हो, तो ग्रेविटेशन में हमें लगता है कि आधे एक घंटे में ख़त्म कर दो ग्रेविटेशन, क्योंकि अब टाइम नहीं बचा है। एक घंटे पे ग्रेविटेशन और 2 घंटे या फिर 1.5 घंटे आप टाइम दो क्या क्वेश्चन लगाने पे, क्योंकि क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस करो, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत सेम सेम क्वेश्चन आ जाएगा, अच्छा ये हमने पढ़ा था आ गया, ठीक है। तो यानी Concept थोड़ा सा कम ही पढ़ो आज के टाइम में और क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस करो स्टार्टिंग वाले, ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखना है। और इस चीज़ को फॉलो करोगे तो हमें लगता है कि कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, अच्छा government college जरूर मिल जाएगा। एक बार फॉलो करके इसे देख लो, 20 दिन का टाइम बचा हुआ है।